Hello everyone, welcome to the ExamTym. Sir आज से हम लोग एक नए यूनिट की शुरुआत करने जा रहे हैं जिसका नाम है INSURANCE। मैंने जस्ट ऐसे एनोटेशन कर रखा था, यहाँ पे मैं सबसे पहले इसे इरेज कर दे रहा हूँ। तो आज का जो हमारा टॉपिक है ये INSURANCE है, और INSURANCE में बेसिकली हम लोग शुरुआत करने जा रहे हैं यूनिट नंबर 1 की। तो क्या है INSURANCE, कैसे, ये सारी बातें पे, बातों पे चर्चा करेंगे। लेकिन जस्ट मैं अगर तुम्हें एक ओवरव्यू दूं तो INSURANCE जैसे सब्जेक्ट से अप्रॉक्स 2 से 3 क्वेश्चंस अराइज हो जाते हैं तुम्हारे एग्जामिनेशन में, ठीक है। इससे ज़्यादा आने के चांसेस बहुत कम होते हैं, लेकिन ठीक है, 2 से 3 एक एवरेज क्वेश्चन तो मानकर चल सकते हो कि इसे तुम्हें देखने को मिल जाएगा। अब INSURANCE को डीप में जाने से पहले मैंने यहाँ पे 3 इंपॉर्टेंट फैक्ट्स रखे हैं, जिसमें से फर्स्ट और लास्ट वाला यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट फर्स्ट हो सकता है। 19 जनवरी 1956 को लाइफ INSURANCE सेक्टर को कर दिया गया था नेशनलाइज, और उसी ईयर में एलआईसी अपने फोर्स में आई थी, अपने एक्शन में आई थी। तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यही आता है कि 19 जनवरी 1956 को नेशनलाइज किया गया था पूरे लाइफ INSURANCE सेक्टर को। वहीं बात करूँ लास्ट पॉइंट की, तो एलआईसी की जो है वो मोनोपोली हुआ करती थी टिल द लेट नाइन्टीज, जब INSURANCE सेक्टर रीओपन हुआ था प्राइवेट सेक्टर के लिए, ठीक है। बेसिक पॉइंट ये हो जाता है। अब देखो INSURANCE को समझना पड़ेगा हमें यहाँ पे कि INSURANCE होता क्या है। देखो INSURANCE में यहाँ पे मैं दो सिनेरियो तुम्हें समझाने की कोशिश करता हूँ। फर्स्ट यहाँ पे देखना, यहाँ पे दो व्यक्ति हैं, ठीक है, मिस्टर ए है ये और यहाँ पे मिस्टर बी है ये। अब यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, मिस्टर बी ने क्या करा, यहाँ पे लाइफ INSURANCE लिया, मिस्टर बी ने लाइफ INSURANCE लिया, इन्होंने लिया है एक किसी कंपनी से या फिर किसी एक व्यक्ति से, ये कंपनी भी हो सकती है। चीजें समझ आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। मिस्टर बी से इन्होंने एक INSURANCE लिया, तो जो व्यक्ति INSURANCE लेता है वो क्या कहलाता है, इंश्योर्ड। जो व्यक्ति INSURANCE लेता है उसे हम बोलते हैं इंश्योर्ड, और जिस व्यक्ति से लेता है या जो कंपनी प्रोवाइड करती है उसे हम नाम देते हैं इंश्योरर, ठीक है। अब ये क्या है, बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट है। इन कॉन्ट्रैक्ट मतलब कि जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से INSURANCE ले रहा हो, आसान भाषा में अगर हमें समझना चाहें। अब इस कॉन्ट्रैक्ट को करने के लिए वेरियस प्रिंसिपल्स हमें फॉलो करने होते हैं जो कि हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। उससे पहले जस्ट एक ओवरव्यू ले लो कि INSURANCE कॉन्ट्रैक्ट क्या है। ये कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन द टू पार्टीज, जहां पे एक व्यक्ति इंश्योरर कहलाता है और दूसरा व्यक्ति इंश्योर्ड कहलाता है। इस कॉन्ट्रैक्ट में इंश्योरर जो होता है, मतलब ये व्यक्ति मिस्टर ए भाई साहब, वो प्रॉमिस करेंगे द इंश्योर्ड पार्टी की वो सेव करेगा to indemnify him from the losses जो कि कॉज हो सकता है किसी पर्टिकुलर कंटिंजेंट इवेंट की वजह से, और उन्हें उनके बदले प्रीमियम पे करने होंगे। दोबारा से समझाता हूं, यहाँ पे मिस्टर ए ने INSURANCE लिया है, ठीक है।
एक मिनट, देखो यहाँ पे भी लिखा हुआ है लीगल एग्रीमेंट होता है, the individual named insured and the insurance company को हम लोग इंश्योरर बोलते हैं, ठीक है। मिस्टर ए यहाँ पे इंश्योर्ड है, अगर उन्होंने इंश्योरेंस लिया है एक कंपनी से तो उनको कहीं ना कहीं ये फील होना चाहिए कि फ्यूचर में अगर हमें कोई नुकसान होता है जिसके लिए मैंने इंश्योरेंस ले रहा है, ले रखा है, तो वो नुकसान एक इंश्योरेंस कंपनी बेयर करेगी उसके फाइनेंशियल बर्डन को। तो यहाँ पे क्या होता है, अब इसके बदले उन्हें premium time to time pay करना होता है। Insurer usually refers to the insurance company. Insurer किसे बोलते हैं? इंश्योरेंस कंपनी को, जो कि इंश्योरेंस बेचती है। किसको? पॉलिसी होल्डर को या फिर इंश्योर्ड को, दोनों ही सेम है। अब पर्सन जो खरीदे किसको, इंश्योरेंस को, उसको हम लोग नाम देते हैं इंश्योर्ड। और जब वो इंश्योरेंस खरीदता है उसे टाइम टू टाइम क्या करने होते हैं, प्रीमियम्स पे करने होते हैं। तो ये काइंड ऑफ इन्विटेशन हो सकता है। अब क्वेश्चन आता है इंश्योरेंस का पर्पस क्या है बेसिकली। देखो बेसिक पर्पस तो तुम्हें ये भी पता है कि इंश्योरेंस जब कोई बंदा ले रहा है तो उसके पीछे एक रीजन है। क्या रीजन है? कि उसे लगता है कि इंश्योरेंस उसे प्रोटेक्ट करेगी। हाँ, एक्चुअल में प्रोटेक्ट करती है, लेकिन फाइनेंशियल केस में protection against uncertain events. Event जो होते हैं अनसर्टेन होते हैं, फ्यूचर को किसी ने देखा नहीं है, तो जो भी फ्यूचर में नुकसान हो रहे होते हैं, लॉसेस हो रहे होते हैं, उसको बेयर कौन करता है? इंश्योरेंस बेयर करता है। The main purpose of an insurance contract is to make the insured person secure and financially protected. दो सिचुएशंस अराइज हुए यहाँ पे कि इंश्योरेंस का काम क्या होता है, तुम्हें सिक्योर फील करवाना और फाइनेंशियली प्रोटेक्ट करना तुम्हें फ्रॉम अ अनसर्टेन कंटिजेंसी, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो पहला क्या हो गया, प्रोटेक्शन अगेंस्ट अनसर्टेन इवेंट। वहीं अगर मैं दूसरे की बात करूं तो फर्स्ट ये रहा, दूसरे की बात करूं तो better management of finance. Insurance हमें हमारे फंड्स का मैनेजमेंट करने में मदद करता है। देखो हो सकता है कि हम लोग बहुत खराब, अ, फाइनेंशियल डिसीजन ले, that is poor financial decision ले, तो इस डिसीजन को चेंज करने में, डिसीजन को इन्फ्लुएंस करने में कौन मदद करता है? इंश्योरेंस करता है। वो हमारे फंड्स का बेटर मैनेजमेंट करता है। कैसे बेटर मैनेजमेंट होगा? By subscribing an insurance policy. हम लोग एक इंश्योरेंस पॉलिसी को सब्सक्राइब करेंगे तो कहीं ना कहीं हमारे फंड्स अच्छे जगह पे ही लगेंगे। तो that is better management of finance. I hope चीज़ें अभी तक तो क्लियर हुई होंगी। जस्ट मैंने अभी बस बेसिक तुम्हारे साथ डिस्कस करा है, ठीक है, कुछ मैंने ज़्यादा टफ यहाँ पे बताया नहीं। तो चलो आगे देखते हैं थोड़ा सा। अब देखना यहाँ पे बात करते हैं टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस की। इंश्योरेंस होते हैं दो प्रकार के, एक होता है लाइफ, एक होता है जनरल। दो इंश्योरेंस मैंने बताया, एक होगा लाइफ, दूसरा होगा जनरल होता है। लाइफ इंश्योरेंस में बेसिकली बात किसकी होती है? खुद के किसी व्यक्ति के मृत्यु की, ठीक है, डेथ की। लेकिन जनरल की बात करें तो अदर देन लाइफ जितने भी होंगे, फायर INSURANCE हो गया, व्हीकल INSURANCE हो गया, हेल्थ INSURANCE हो गया, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। तो अगर बात की जाए लाइफ INSURANCE की, तो लाइफ INSURANCE कवर क्या करता है? The life of the insured. अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उस सिचुएशन में जो इंश्योरर होता है, इंश्योरर कौन? कंपनी होता है, वो अमाउंट पे करता है to the nominee of the insured. मतलब जो भी लीगल रिप्रेजेंटेटिव रहेंगे, लीगल हायर रहेंगे या जो भी नॉमिनी रहेंगे, उन्हें क्या मिलती है? पेमेंट्स मिलती है। उन्हें क्या मिलते हैं? पैसे मिल जाते हैं। ठीक है, जो व्यक्ति चला गया उसे तो कुछ नहीं मिलता है, उसके पीछे जो रह गए उन्हें चीज़ें मिल जाती हैं। तो बेसिकली लाइफ INSURANCE ये हमें बताता है। डिफरेंट टाइप के लाइफ INSURANCE हो सकते हैं, जैसे कि इंडाउमेंट प्लान हो गया, इंडाउमेंट प्लान, चाइल्ड प्लान्स हो गए, पेंशन प्लान्स हो गए, तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। समझ गए लाइफ INSURANCE। अब अगर बात करूं जनरल INSURANCE की, तो जनरल INSURANCE बेसिकली क्या है, देखते हैं ज़रा इसे। हर एक चीज़ को यहाँ पे कवर किया जाएगा एक्सेप्ट लाइफ। लाइफ INSURANCE को छोड़कर हर एक चीज़, जैसे हेल्थ ले लो, हाउस ले लो, मोटर व्हीकल्स ले लो, फायर हो गया, ट्रेवल INSURANCE हो गया, हर एक चीज़ इसके अंदर आ जाती है और उन सब का हमें क्या मिलता है? फाइनेंशियल एश्योरेंस मिलता है अगेंस्ट द लॉसेस। अब हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो कि है बेस ऑफ INSURANCE, मतलब जिस पे INSURANCE काम करता है, बेस कह लो या फिर प्रिंसिपल्स कह लो। ठीक है, इसकी चर्चा अब हम लोग करने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं प्रिंसिपल्स ऑफ INSURANCE को। तो देखो, सबसे पहले मैं बता दूं टोटल कितने प्रिंसिपल हैं, तो टोटल सात प्रिंसिपल्स हैं जो कि हमें लर्न करने हैं, और इसे इंपॉर्टेंट मानकर चलना क्योंकि आगे जितने भी टाइप्स ऑफ INSURANCE पढ़ोगे सब में ये प्रिंसिपल्स होंगे ही, तो उस वक्त मैं जस्ट तुम्हें ओवरव्यू देता हुआ चलूंगा। फिलहाल डिटेल में समझा रहा हूं, समझते जाना, एक एक चीज एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा। सबसे फर्स्ट आता है principle of utmost good faith. Utmost good faith कहता क्या है? सबसे फंडामेंटल और बेसिक प्रिंसिपल है। यहां पे क्या होता है, बोला जाता है कि ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए चीजों में। ट्रांसपेरेंसी, what is transparency? चलो हटाओ इसे, हटाता हूं मैं, ये कुछ नहीं है ट्रांसपेरेंसी वगैरह, मैं एग्जाम्पल से समझाता हूं। यहां पे दो व्यक्ति है, first one is the insured जो INSURANCE ले रहा है, और दूसरा जो INSURANCE दे रहा है या जिससे हम खरीद रहे हैं, इंश्योरर। ये चीजें समझ गए। अब यहां पे देखो होता क्या है, ये प्रिंसिपल कहता क्या है, जब आप INSURANCE खरीद रहे हो, इंश्योर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से समझना, जब आप INSURANCE खरीद रहे हो तो उस वक्त आप हर एक फैक्ट्स को डिस्क्लोज करोगे। हर एक फैक्ट्स को क्या करना है, हमें डिस्क्लोज करना है इंश्योरर के सामने, चाहे वो कोई भी बात हो उस INSURANCE से रिलेटेड। एग्जाम्पल दूंगा, साथ ही साथ ये फैक्ट, ये प्रिंसिपल और कहता है इंश्योरर के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है चलो आप इंश्योरेंस बेच तो रहे हो, लेकिन आपको हर एक टर्म्स, हर एक कंडीशंस आपको क्लियरली डिफाइन करने होंगे टू द इंश्योर्ड। जो व्यक्ति जिस जो आपका इंश्योरेंस खरीद रहा है उसको हर एक चीज आपको कम, समझाना होगा। तो ये प्रिंसिपल ये बोलता है। एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पे एक एग्जाम्पल मैंने ले रखा है। जैकब ने यहाँ पे हेल्थ इंश्योरेंस लिया। कौन सा insurance policy? Health insurance policy लिया। जब वो इंश्योरेंस ले रहा था तो वो स्मोकर था, सिगरेट लेने वाला, सिगरेट कंज्यूम करने वाला था और करता था, और उसने ये फैक्ट डिस्क्लोज नहीं किया इंश्योरेंस कंपनी से, उसने ये फैक्ट बताया नहीं। हेल्थ इंश्योरेंस ले रहे हो और तुमने ये नहीं बताया कि तुम सिगरेट फूकते हो, तो बाद में जाकर उसे क्या हो जाता है? कैंसर हो जाता है। क्या हो गया? कैंसर हो गया। तो इस केस में इंश्योरेंस कंपनी क्या कर देगी? डिनाई कि मैं आपको हेल्थ इंश्योरेंस के लिए, हेल्थ के लिए, आपके चेकअप के लिए पैसे नहीं दूंगी। ठीक है, तो यहां पे क्या हुआ? फैक्ट्स डिस्क्लोज नहीं हुए, प्रॉपर फैक्ट्स डिस्क्लोज नहीं हुए, जिसकी वजह से यहां पे जैकब भाई साहब को हेल्थ इंश्योरेंस के पैसे नहीं मिल पाए। तो बेसिक चीज यहां पे समझ पा रहे हो, ये प्रिंसिपल क्या कहता है कि यहां पे चीजों को हमें करना होगा डिस्क्लोज। क्या करना होगा? डिस्क्लोज करना होगा। समझ पा रहे हो? एक मिनट, एक मिनट, चलो ये इंश्योरेंस बस इतना बात कहता है, फंडामेंटल प्रिंसिपल है, जो जितने भी पार्टीज हैं, both parties in an insurance contract, उनको गुड फेथ में काम करना होगा। वो प्रोवाइड करेंगे क्लियर और concise information related to the terms and conditions of the contract. जो कॉन्ट्रैक्ट है उसके टर्म्स एंड कंडीशन को क्लियरली डिफाइन करेंगे, हर एक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे। तो ये समझ गए। दूसरा आता है प्रिंसिपल ऑफ प्रॉक्सिमेट कॉज। इसे हम लोग कॉजा प्रॉक्सिमा भी बोलते हैं, कॉजा प्रॉक्सिमा, कॉजा प्रॉक्सिमा। साथ ही साथ बोल सकते हैं इसे नियरेस्ट कॉज। जो नजदीकी कारण होगा किसी भी चीज का नुकसान होने का, उसे यहां पे कंसिडर किया जाता है। अब देखो ऐसा हो सकता है ना कि लॉस जो हो वो दो या दो से अधिक कारण की वजह से हो सके, तो उस सिचुएशन में कंपनी क्या करती है, जो नियरेस्ट कॉज होता है कंपनी उसे फाइंड आउट करती है। क्या बोला मैंने? हो सकता है कोई जो हमें नुकसान हुआ हो वो दो या दो से अधिक कारण की वजह से हो, तो इंश्योरेंस कंपनी क्या करेगी, जो नियरेस्ट कॉज है उसे फाइंड आउट करेगी और उस नियरेस्ट कॉज को देखेगी क्या वो व्यक्ति ने उसका इंश्योरेंस ले रखा है या नहीं ले रखा है। अगर लिया होगा तो अच्छी बात है, आपको क्लेम मिल जाएगा, अगर आपने नहीं लिया होगा तो नहीं मिलेगा। तो समझते हैं कि एग्जाम्पल से देखना, यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, आग लगने की वजह से बिल्डिंग का एक वॉल डैमेज हो गया, a wall of a building was damage. क्या बोला मैंने, एक बिल्डिंग थी, एक बिल्डिंग में आग लगने की वजह से बिल्डिंग का एक वॉल डैमेज हो गया, तो म्युनिसिपल अथॉरिटी ने क्या बोला कि अब इस बिल्डिंग को कर दो डिमोलिश, तोड़ दो बिल्डिंग को, क्या कर दो, डिमोलिश कर दो, ठीक है। अब यहां पे एक चीज समझना, डिमोलिश करते वक्त इसके बगल में एक सटी हुई और बिल्डिंग थी। क्या मैंने बोला, इसके बगल में एक और बिल्डिंग थी जिसको वो, जिसकी वजह से वो भी हो गई डैमेज। मैंने क्या बोला, समझ पाए मेरी बात को? आग लगने की वजह से एक बिल्डिंग का वॉल डैमेज हो गया, तो म्युनिसिपल अथॉरिटी ने ऑर्डर दिया कि इस बिल्डिंग को डिमोलिश कर दो। तो जब डिमोलिश हो रहा था, जो बगल वाली बिल्डिंग थी वो भी डैमेज हो गई। तो अब यहां पे जो बिल्डिंग के ओनर थे, मान लो ये बिल्डिंग था ए और ये बिल्डिंग है बी, तो बिल्डिंग बी के जो ओनर भाई साहब थे उन्होंने क्लेम करा फायर INSURANCE से। The owner of adjoining building claim the loss under the fire policy. तो इस सिचुएशन में कोर्ट क्या करेगी, फायर को नियरेस्ट कॉज मान लेगी, फायरेस्ट फायर को क्या कर देगी, नियरेस्ट कॉज मान लेगी और उसे INSURANCE क्लेम मिल जाएगा, क्योंकि फायर की वजह से डैमेज हुआ है ना। कहोगे नहीं भैया ये तो डिमोलिशन की वजह से डैमेज हुआ, लेकिन ठीक है, लेकिन आग लगा फायर की वजह से ना दूसरे वाले बिल्डिंग में, उसको डिमोलिश किया जा रहा था। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो जाता है। बस हमें याद क्या रखना है कि प्रिंसिपल ऑफ प्रॉक्सिमेट कॉज क्या बोलता है, जो नियरेस्ट कॉज है कंपनी उसे फाइंड आउट करती है, जो कॉज ऑफ प्रॉक्सिमा है कंपनी उसे फाइंड आउट करती है और फिर देखती है क्या उसके दायरे में वो चीज़ आ रही है या नहीं आ रही है। अब समझते हैं प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट। ये प्रिंसिपल क्या कहता है कि जो भी इंडिविजुअल जो INSURANCE ले रहा है उसका इंश्योरेबल इंटरेस्ट होना चाहिए। क्या मैंने बोला, इंश्योरेबल इंटरेस्ट होना चाहिए उस सब्जेक्ट मैटर में। फॉर एग्जाम्पल, अगर तुम अपने घर की फायर INSURANCE ले रहे हो तो उस घर में तुम्हारा इंटरेस्ट होना चाहिए, इंश्योरेबल इंटरेस्ट। इट मीन्स जब तुमने INSURANCE लिया उस वक्त तुम उस घर के ओनर होने चाहिए, साथ ही साथ जब तुम INSURANCE क्लेम कर रहे हो, पैसे क्लेम कर रहे हो, उस वक्त भी तुम ओनर होने चाहिए। ये प्रिंसिपल बस इतनी सी ही बात बोलता है। तुम इसे पढ़ लो, तुम्हें चीजें क्लियरली समझ आ जाएंगी। जस्ट वेट करना फॉर मिनट, एक मिनट।
सॉरी, चलो तो हम लोग यहाँ पे बात कर रहे थे अपने प्रिंसिपल की, जो कि है, अगर देखा जाए तो किधर गया, ये रहा। तो इंश्योरेबल इंटरेस्ट में से बस इतनी सी बात की जा रही है कि आपका सब्जेक्ट मैटर में जिसका कि आपने INSURANCE लिया, आपका उसमें इंश्योरेबल इंटरेस्ट होना चाहिए। अब एक एग्जांपल दे रखा है, जो वेजिटेबल कार्ट के यहाँ पे ओनर भाई साहब हैं, उनका इंश्योरेबल इंटरेस्ट है कार्ट में, क्योंकि उससे वो अर्न कर रहे हैं, लेकिन जब वो कार्ट बेच देते हैं तो उनका कोई भी उसमें इंश्योरेबल इंटरेस्ट नहीं रहेगा। तो ये इंश्योरेबल क्या कहता है, ये इंटर-, ये प्रिंसिपल क्या कहता है, यहाँ पे ओनर का होना इंपॉर्टेंट हो जाता है सब्जेक्ट मैटर में, at both time while entering the contract और जब एक्सीडेंट हो रहा है या जब क्लेम आप कर रहे हो उस वक्त पे। नेक्स्ट अगर बात करें प्रिंसिपल नंबर फोर की, that is principle of indemnity. ये प्रिंसिपल क्या कहता है, ध्यान से सुनना, कि यहाँ पे आप INSURANCE से प्रॉफिट नहीं बना सकते हो। क्या मैंने बोला? आप INSURANCE से प्रॉफिट नहीं बना सकते हो। It means जितने का आपका नुकसान हुआ INSURANCE कंपनी उतने का ही क्लेम आपको दे रही होगी। बस इतनी सी इसमें बात है और कुछ भी नहीं है। Principle indemnity is observed strictly for property insurance and not applicable for the life insurance contract. ये चीज याद रख सकते हो, ठीक है। इसका प्रिंसिपल का, अ, मकसद क्या होता है, सॉरी INSURANCE का मकसद क्या होता है कि जिस फाइनेंशियल पोजीशन में आप पहले थे, नुकसान होने से पहले आप थे, वापस से उस फाइनेंशियल पोजीशन में लाना, उस फाइनेंशियल पोजीशन में आपको लाना किसका काम होता है, INSURANCE का काम होता है, ना कि अननेसेसरी प्रॉफिट बनाना, ठीक है। तो प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी बस इतनी सी बात बोलती है। अब बात करते हैं प्रिंसिपल ऑफ सब्रोगेशन की। सब्रोगेशन क्या बोलता है? Subrogation means one party stands in for another. देखना एक एग्जांपल से समझो। मिस्टर ए यहाँ पे इंजर्ड हो जाते हैं एक रोड एक्सीडेंट में due to reckless driving of a third party. एक थर्ड पार्टी कोई भी व्यक्ति होगा, उसके ड्राइविंग की वजह से, खराब ड्राइविंग की वजह से मिस्टर ए भाई साहब डैमेज हो गए, ठीक है, इंजर्ड हो गए। तो कंपनी क्या करेगी, with mister A took the accidental insurance. Mister A ने एक्सीडेंटल INSURANCE ले रखा था तो उन्हें वो कंपनसेट कर देगी। अब उसके बाद कंपनी क्या करेगी, मिस्टर ए को जिनकी वजह से, जिसके वजह से नुकसान हुआ, जिसकी वजह से उनका एक्सीडेंट हुआ, कंपनी उससे रिकवर करती है अमाउंट, रिकवरी करती है।
ठीक है, मतलब कहने का यह है कि अगर आपको नुकसान हो रहा है और वो नुकसान किसी थर्ड पार्टी की वजह से हो रहा है तो INSURANCE कंपनी वो अमाउंट उससे रिकवर करती है, आपको कंपनसेट तो करती ही है और उससे वो रिकवरी लेती है। सिक्स्थ प्रिंसिपल की अगर बात की जाए तो आ जाता है principle of contribution. Contribution principle apply कहाँ पे होता है? जब इंश्योर्ड ने एक से ज़्यादा INSURANCE पॉलिसी ले रखा हो for the same subject matter. Fire के लिए आपने दो दो INSURANCE ले रखा है, दो दो कंपनी से आपने INSURANCE ले रखा है, तो उस सिचुएशन में कुछ अलग सिनेरियो बन जाता है। एग्जाम्पल से समझो, एक प्रॉपर्टी 5 लाख की थी जो कि इंश्योर्ड की गई कंपनी ए से 3 लाख के लिए और कंपनी बी से 1 लाख के लिए। The owner in the case of damage to the property for rupees 3 lakh can claim the full amount from company A, लेकिन वो क्लेम नहीं कर सकती है कंपनी बी से। Now company A can claim the proportional amount reimbursed value from the company B. समझना यहाँ पे क्या बोला गया, मिस्टर ए भाई साहब ने क्या करा, उन्होंने INSURANCE ले लिया, ठीक है, दो कंपनी से, एक कंपनी से 3 लाख का ले लिया, एक कंपनी से 1 लाख का ले लिया। तो अब यहाँ पे जो डैमेज हुआ वो 3 लाख का हुआ, कंपनी ए से 3 लाख, कंपनी बी से 1 लाख। डैमेज कितने का हुआ, 3 लाख का हुआ। तो इस सिचुएशन में मिस्टर ए भाई साहब कंपनी ए से क्लेम पूरा 3 लाख का ले लेंगे, बी से उन्हें कुछ नहीं मिलने वाला है। अब कंपनी ए क्या करेगी, बाद में इससे निपटेगी कि भाई चलो कुछ पैसे तुम मुझे लाओ, अब तुम्हारा कोई क्लेम तुम्हें देना नहीं पड़ा, मैंने फुल क्लेम दिया, तो कुछ वैल्यू अब मुझे रिम्बर्स्ड करो, मुझे ट्रांसफर करो। समझ गए। अब बात करें प्रिंसिपल ऑफ लॉस मिनिमाइजेशन की, तो ये प्रिंसिपल क्या कहता है, that owner as an it's obligatory to the part to insurance take necessary steps to minimise the loss. ये प्रिंसिपल बस इतनी सी बात करता है कि देखो भाई, ठीक है आपने INSURANCE ले रखा, लेकिन as a humanity, as a ethical values आपके भी कुछ फर्ज बनते हैं। अगर आपके सामने आपके घर में आग लग रहा है तो आप कुछ नेसेसरी स्टेप्स उठाओगे जिससे कि आग को कंट्रोल किया जा सके। एक्सटिंग-, एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल करो, अलग अलग स्टेप्स जो होते हैं उसका इस्तेमाल करो, सो that कम से कम नुकसान हो। तो प्रिंसिपल ऑफ लॉस मिनिमाइजेशन बस इतनी सी बात बोलता है कि कुछ नेसेसरी स्टेप्स लो सो that जो इंश्योर्ड प्रॉपर्टी है उसमें कम से कम लॉस हो। समझ गए इस बात को? ये एक जस्ट एक मोरल वैल्यू हो जाता है। तो ये हो गए टोटल 7 प्रिंसिपल्स। नेक्स्ट क्लास में बेनिफिट्स को डिस्कस करेंगे और आ-, आगे के जो टॉपिक्स होंगे मैं उसे कवर करवाऊंगा। अब आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ बता दूं, जो भी बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर cuet pg एग्जाम्स वो ज्वाइन कर सकते हैं EXAMTYM के अल्टीमेट बैच को। इसके अंदर लाइव प्लस रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिल जाएंगे, पीडीएफ नोट्स हैं, ऑनलाइन टेस्ट हैं, डाउट सेशंस हैं, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी इंटीग्रेट किए गए हैं, ऑन डिमांड वीडियोस भी इसमें अवेलेबल है। सो ज्वाइन करने के लिए यहाँ जो नंबर दिख रहा है उस पर कॉन्टैक्ट कर लो, या फिर EXAMTYM APP में स्टोर सेक्शन के अंदर जाकर वहाँ से कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। सो एंड करते हैं अपने आज के सेशन को, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.